गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज हम CLASS 9TH की SOCIAL SCIENCE की WORKSHEET 38 को डिस्कस करेंगे। बच्चों, ये आपके भूगोल के पार्ट 5 प्राकृतिक वनस्पति तथा वन्य प्राणी से रिलेटेड है। पिछली वर्कशीट में हमने प्राकृतिक वनस्पति के बारे में पढ़ा था कि क्या होती हैं, अलग-अलग प्रजातियों के बारे में पढ़ा था, भारत में कितनी प्रजातियां पाई जाती हैं और इन प्रजातियों के विभिन्नता के, इन पादप वनस्पतियों की विभिन्नता के कारण को पढ़ा था। आज हम इसमें अलग-अलग वर-, वनों के प्रकार को पढ़ेंगे कि प्राकृतिक वनस्पतियाँ कितने भागों में बांटी गई हैं। सो लेट्स स्टार्ट बच्चों। भारत में निम्न प्रकार की प्राकृतिक वनस्पतियाँ पाई जाती हैं। प्राकृतिक वनस्पतियाँ हम पहले भी पढ़ चुके हैं पिछली वर्कशीट में। ऐसी वनस्पतियाँ, ऐसे, अ, पौधे, पेड़ पौधे जो अपने आप उग जाते हैं और बिना किसी मानवीय सहायता के खुद ब खुद बढ़ते रहते हैं। तो इन प्रा-, प्राकृतिक वनस्पतियों को भारत में 5 भागों में बांटा गया है। पहला है हमारा उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, सेकंड है उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, थर्ड कंटीले वन और झाड़ियाँ, फोर्थ हमारा पर्वतीय वन और फिफ्थ मैंग्रोव वन। बच्चों, पहला है हमारा उष्णकटिबंधीय वर्षा वन। इन्हें हम सदाबहार वन के नाम से भी जानते हैं क्योंकि जो पेड़ पौधे यहाँ पे जो वन है उसमें जो वो अपनी पत्तियाँ एक साथ नहीं गिराते, थोड़ी पत्तियाँ गिराते हैं, गिरती हैं तो साथ साथ नई पत्तियाँ भी दूसरे उसमें आती रहती हैं। ये वन पश्चिमी घाटों, लक्षद्वीप, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह और असम के क्षेत्रों में पाए जाते हैं। और इन वर, जो वर, वर्षा वन है यहाँ पर जो 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा बारिश होती है। इन वृक्षों की ऊंचाई 60 मीटर से भी अधिक होती है। अब बच्चों, जो हमारा जैसे ये विषुवत वृत्त है, तो ये जो उष्णकटिबंधीय वर्षा वन है ये कहाँ पाए जाते हैं? विषुववृत्त वृत्त यानी कि भूमध्य रेखा से 5 डिग्री उत्तर और 5 डिग्री दक्षिण का जो ये हमारा हिस्सा है यहाँ पर ये पाए जाते हैं। अब इस क्षेत्र में तापमान जो होता है वो बहुत ज़्यादा होता है और बारिश भी यहाँ पर हमें बताई गई कि 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा होती है। तो टेम्परेचर और बारिश दोनों ही ज़्यादा होने की वजह से ये वृक्ष जो है इनकी ऊंचाई बहुत ज़्यादा हो जाती है। यहाँ प्रत्येक प्रकार की वनस्पति, वृक्ष, झाड़ियाँ पाई जाती हैं और ऑलमोस्ट यहाँ पे बहुत सारी अ-, अनेकों प्रकार की वनस्पति, वृक्ष, झाड़ियाँ पाई जाती हैं। इनमें व्यापारिक महत्व के कुछ वृक्ष पाए जाते हैं जैसे आबनूस, महोगनी, रोज़वुड, रबड़ और सिनकोना। इन वनों में हाथी, बंदर, लंगूर, हिरण पाए जाते हैं और व्यापारिक महत्व वाले जिनसे हमें आर्थिक लाभ होता है इस तरह के पेड़ पौधे यहाँ पर पाए जाते हैं। और जो हमारे हाथी, बंदर, लंगूर, हिरण ये यहाँ पर पाए जाने वाली प्रजातियाँ हैं।
उसके बाद है बच्चों हमारा उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। इनको हम पतझड़ वन भी कहते हैं या फिर इनको हम मानसूनी वन के नाम से भी जानते हैं। पर्णपाती मतलब जो अपनी पत्तियां गिरा देते हैं। ये भारत में सबसे बड़े हुए बड़े क्षेत्र में फैले हुए वन है और इन क्षेत्रों में सत्तर सेंटीमीटर से 200 सेंटीमीटर तक की वर्षा होती है। और मुख्यतः कहाँ पर पाए जाते हैं? झारखंड, पश्चिमी उड़ीसा और छत्तीसगढ़ में ये पाए जाते हैं। उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों में सबसे प्रमुख प्रजाति है बच्चों सागौन। और व्यापारिक महत्व के भी कुछ वृक्ष यहाँ पर पाए जाते हैं, जैसे बांस, शीशम, चंदन, कुसुम, अर्जुन और शहतूत। अब इनमें जो है शुष्क पर्णपाती वन भी होते हैं। जो पर्णपाती उसमें भी आर्द्र वन पर्णपाती वन होते हैं और शुष्क पर्णपाती। शुष्क पर्णपाती कौन से होते हैं बच्चों? जहाँ पे बारिश जो है सत्तर सेंटीमीटर से भी कम होती है और ये उत्तर प्रदेश तथा बिहार के मैदानों में पाए जाते हैं। नेक्स्ट है हमारा कटीले वन और झाड़ियाँ। इनके नाम से ही जैसे आपको पता लग रहा है कि कटीले वन यहाँ पर पाए जाएंगे, झाड़ियाँ पाई जाएंगी। तो ये मुख्यतः जो रेगिस्तान वाला इलाका है वहाँ पर पाए जाते हैं, जैसे राजस्थान, क्योंकि वहाँ पर पानी की कमी होने की वजह से, वर्षा कम होने की वजह से कटीले वन और झाड़ियाँ लगती हैं। इनकी जो मुख्य पादप प्रजातियाँ वो है अकासिया, खजूर, यूफोरबिया तथा नागफनी कैक्टाई। जैसे कैक्टस हो गया, खजूर हो गया, कीकर, बबूल, ये इस तरह के वन वहाँ पर पाए जाते हैं, इस तरह के पेड़ पौधे वहाँ पे पाए जाते हैं। अब बात करते हैं पर्वतीय वन की। पर्वतीय वन भी जैसे कि नाम से ही पता लग रहा है कि जो पर्वतीय क्षेत्र में पाए जाते हैं, मुख्यतः ये हिमालय क्षेत्र में पाए जाते हैं और हज़ार मीटर से दो हज़ार मीटर की तक की ऊंचाई वाले क्षेत्रों में आर्द्र शीतोष्ण कटिबंध वन पाए जाते हैं। अब बच्चों जैसे जैसे हम पर्वतीय क्षेत्र में जाते हैं, ऊंचाई पे जाते जाते हैं, जो मौसम है वो कैसा हो जाता है, ठंडा हो जाता है। वातावरण कैसा होता है, बहुत ठंड वाला हो जाता है, बर्फीला। पहाड़ों पे तो बर्फ़ जमी होती है जैसे। तो यहाँ पर बच्चों इनमें चौड़ी पत्ती वाले ओक तथा चेस्टनट जैसे वृक्षों की प्रधानता होती है। और जैसे जैसे हम ऊंचाई बदलती जाती है उसी प्रकार से जो पेड़ों के प्रकार हैं, वृक्ष जो हैं वो भी बदलते जाते हैं। तो 1500 से 3000 मीटर की ऊंचाई के बीच शंकुधारी वृक्ष जैसे चीड़, पाइन, देवदार, सिल्वर फर, स्प्रूस, सीडर आदि पाए जाते हैं। और 3600 मीटर से अधिक ऊंचाई पर शीतोष्ण कटिबंधीय वनों तथा घास के मैदानों का स्थान अल्पाइन वनस्पति ले लेती है। और जब हम 3600 मीटर तक की ऊंचाई पर पहुंच जाते हैं तो वहाँ पर जो वनस्पति होती है वो घास के मैदानों में और अल्पाइन वनस्पति में बदल जाती है। सिल्वर फर, जूनिपर, पाइन व बर्च इन वनों के मुख्य वृक्ष हैं और ये पर्वतीय वनों के मुख्य वृक्ष हैं। इन वनों में प्राय कश्मीरी, कश्मीर महामृग, चित्रा, हिरण, जंगली भेड़, खरगोश, तिब्बती बारहसिंगा, याक, हिम तेंदुआ, गिलहरी, रीछ, आइकबैक्स, कहीं कहीं लाल पांडा, घने बालों वाली भेड़ तथा बकरियां पाई जाती हैं। अब बात करते हैं बच्चों हम मैंग्रोव वन की। मैंग्रोव वन को हम तटीय वन भी कहते हैं, ज्वारीय वन भी कहते हैं, क्योंकि जो ज्वार भाटा है उसका पानी इन वनों में होता है और ये तटवर्तीय क्षेत्रों पर स्थित वन है। तो ये वनस्पति जो तटवर्तीय क्षेत्रों में जहाँ ज्वार भाटा आते हैं कि सबसे महत्वपूर्ण वनस्पति है और मिट्टी और बालू इन तटों पर एकत्रित हो जाते हैं, क्योंकि सब तटीय क्षेत्र है तो ज्वार भाटा आने से और जो पानी है उसकी वजह से बालू जो है इनके तटों पर इकट्ठी हो जाती है, जिस वजह से यह बहुत ही उपजाऊ क्षेत्र होता है और इसमें वन बहुत ही घने होते हैं। और क्योंकि समुद्र का पानी जो होता है खारा होता है और ये इस वजह से ये खारे पानी के वन भी कहलाते हैं। तो घने मैंग्रोव एक प्रकार की वनस्पति है जिसमें पौधों की जड़ें पानी में डूबी रहती हैं, क्योंकि ये तटीय क्षेत्र पर होने की वजह से पानी इनमें हमेशा रहता है, इसलिए इनकी जो जड़ें होती हैं वो हमेशा पानी में डूबी रहती हैं। और गंगा, ब्रह्मपुत्र, महानदी, गोदावरी, कृष्णा तथा कावेरी नदियों के डेल्टा भाग में ये वनस्पति मिलती है और इन डेल्टाओं पे ये जो वनस्पति पाई जाती है, जैसे गंगा, ब्रह्मपुत्र, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी के जो डेल्टा है, तो गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा में सुंदरी वृक्ष पाए जाते हैं। और कौन सा वृक्ष पाया जाता है बच्चों? सुंदरी वृक्ष पाए जाते हैं गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा पर, जिनसे मजबूत लकड़ी प्राप्त होती है और इससे बहुत ही मजबूत लकड़ी प्राप्त होती है जो व्यापारिक दृष्टि से अच्छी होती है। नारियल, ताड़, क्योड़ा, वेंगार के वृक्ष विभिन्न भागों में पाए जाते हैं और मैंग्रोव वन में नारियल, ताड़, क्योड़ा, वेंगार के वृक्ष अलग अलग जगहों पर पाए जाते हैं। और इस क्षेत्र का जो प्रसिद्ध जानवर है वो है royal Bengal tiger. I hope बच्चों आपको ये वर्कशीट यहाँ तक समझ में आ गई होगी। अब हम इस वर्कशीट के QUESTION ANSWERS को डिस्कस कर लेते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, भारत में कितने प्रकार की वनस्पतियाँ पाई जाती हैं? वर्कशीट के बिल्कुल स्टार्टिंग में ही हमने पढ़ा है कि पांच प्रकार की वनस्पति पाई जाती है। आंसर को लिखना कैसे है वो मैं आपको बता देती हूँ। तो इसका आंसर है बच्चों, भारत में पांच प्रकार की वनस्पतियाँ पाई जाती हैं। पहली उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, दूसरा उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, थर्ड कंटीले वन और झाड़ियाँ, फोर्थ पर्णपाती वन और फिफ्थ मैंग्रोव वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों हमारा, भारत के वनस्पति क्षेत्रों में पाए जाने वाले वृक्षों के नाम उनके वनस्पति क्षेत्र के अनुसार लिखिए।
तो हमारे पांच क्षेत्रों में बटा हुआ है। पहला है जो उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, उसमें रोजवुड, रबड़, सिनकोना, आबनूस आदि पाए जाते हैं। सेकंड है बच्चों हमारा उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन, जिसमें बांस, शीशम, चंदन, अर्जुन, शहतूत आदि पाए जाते हैं। थर्ड कटीले वन और झाड़ियाँ, इसमें कैक्टस, खजूर, अकासिया, यूफोरबिया आदि पाए जाते हैं। फोर्थ था हमारा पर्वतीय वन, इसमें चीड़, देवदार, सिल्वर फर, स्प्रूस, सीडर आदि पाए जाते हैं। फिफ्थ हमारा मैंग्रोव वन, जिसमें नारियल, ताड़, क्योड़ा, बेंगार आदि पाए जाते हैं। थर्ड क्वेश्चन है बच्चों, भारत के प्रमुख वनस्पति क्षेत्रों का संक्षिप्त वर्णन कीजिए। इस उत्तर को हम इस तरह से लिखेंगे, भारत के प्रमुख वनस्पति क्षेत्रों का वर्णन निम्न प्रकार है। पहला उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, ये वन पश्चिमी घाटों, लक्षद्वीप, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, असम के क्षेत्रों में पाए जाते हैं। यहाँ 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होती है। इनमें व्यापारिक महत्व के कुछ वृक्ष पाए जाते हैं। और फोर्थ प्रमुख वृक्ष क्या है इसके? आबनूस, महोगनी, रोजवुड, रबड़ तथा इन वनों में हाथी, बंदर, लंगूर, हिरण आदि पाए जाते हैं। सेकेंड पॉइंट है इसका उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन। ये वन भारत में सबसे बड़े क्षेत्र में फैले हुए हैं। झारखंड, पश्चिमी उड़ीसा, छत्तीसगढ़ में पाए जाते हैं। इन्हें मानसूनी वन भी कहते हैं। और प्रमुख वृक्ष हैं इसके बांस, शीशम, चंदन, कुसुम, अर्जुन तथा शहतूत व प्रमुख प्रजाति सोगान है। थर्ड है हमारा कंटीले वन तथा झाड़ियाँ क्षेत्र। ये वन मुख्यतः राजस्थान में पाए जाते हैं। मुख्य पादप प्रजातियाँ अकासिया, खजूर, यूफोरबिया तथा नागफनी। फोर्थ पर्वतीय वन। ये वन पर्वतीय क्षेत्र जैसे हिमालय क्षेत्र में पाए जाते हैं। सिल्वर फर, जुनिपर, पाइन व बर्च मुख्य वृक्ष हैं। इन वनों में कश्मीर महामृग, खरगोश, चित्रा हिरन, हिम तेंदुआ, लाल पांडा आदि पाए जाते हैं। फिफ्थ है बच्चों हमारा मैंग्रोव वन। यह वनस्पति तटवर्ती क्षेत्रों में पाई जाती है। नारियल, ताड़, क्योड़ा, वेंगार प्रमुख वृक्ष पाए जाते हैं और रॉयल बंगाल टाइगर प्रसिद्ध जानवर है मैंग्रोव वन का। फोर्थ क्वेश्चन है बच्चों हमारा, मैंग्रोव वन किस प्रकार अन्य वनों से भिन्न है? इसका आंसर है बच्चों, मैंग्रोव वन अन्य वनों से भिन्न है क्योंकि ये तटीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं और खारे पानी में विकसित होते हैं तथा इनकी जड़ सदैव पानी में डूबी रहती है। फिफ्थ क्वेश्चन, वनस्पति हमारे लिए किस प्रकार उपयोगी है? जैसे वन जो है वो हमारे लिए किस तरह से उपयोगी है, हमें यहाँ पर ये बताना है। इसका आंसर है बच्चों, वनस्पति हमारे लिए निम्न प्रकार से उपयोगी है। पहला, ये वर्षा लाने में सहायक है। ये बाढ़ तथा भूमि के कटाव को रोकते हैं। ये ऑक्सीजन प्रदान करते हैं। वनस्पति वन्य जीवों का आवास प्रदान करती है। वनस्पति उद्योगों को कच्चा माल उपलब्ध कराती है। और सिक्स, वनस्पति प्रदूषण कम करने में सहायक है।
तो बच्चों यहाँ पर हमारी वर्कशीट कंप्लीट होती है। आई होप आपको ये वर्कशीट समझ में आ गई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, वर्कशीट समझ में आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। बाय बाय बच्चों, हैव अ गुड डे प्यारे बच्चों।